तो दोस्तों, आज है तारीख 18 जनवरी और आज के ही दिन बजाज फाइनेंस ने यहाँ पे अपने क्वार्टरली जो नंबर है वो यहाँ पे रिलीज कर दिए हैं। दोस्तों, बजाज फाइनेंस की बात करें तो जो स्टॉक प्री कोविड की अगर हम बात करें तो वहाँ पे 4500 के आसपास ट्रेड कर रहा था। वहाँ से कोविड क्रैश में स्टॉक जो है तो 2000 के भी नीचे हमें जाता हुआ देखने को मिला और आप देख सकते हैं कि आज की डेट में स्टॉक 7800 के आसपास ट्रेड कर रहा है। वहीं अगर हम अभी रिसेंट करेक्शन की बात करें, जब निफ्टी 16,400 तक भी हमें गिरता हुआ देखने को मिला और बजाज फाइनेंस की बात करें ऑलमोस्ट 6500 तक हमें ट्रेड करता हुआ देखने को मिला था। और वहां से आप देख सकते हैं कि स्टॉक में हमें फर्दर एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली जो कि 7800 के आसपास थी। 6800 के आसपास मैंने खुद इसमें एसआईपी की थी और वहां TELEGRAM चैनल में भी बोला था कि आप इसमें बड़े आराम से लॉन्ग टर्म के लिए, स्विंग ट्रेड के लिए यहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आखिर क्यों यहाँ पे बजाज फाइनेंस जो है तो उतनी शानदार रिकवरी दिखाता है और हमेशा प्रीमियम वैल्यूएशन पे ही ट्रेड करता हुआ देखने को मिलता है। आज वो रीज़न हम डिस्कस करेंगे कि आखिर क्यों मैंने भी वहां पे बोला था कि आप इसको डेफिनेटली बाई करते हुए चलिए और गिरावट में इस तरीके से अच्छे स्टॉक को हमेशा एक्यूमुलेट करते हुए चलना है। सारा सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे, देखेंगे हमें, देखेंगे कि बजाज फाइनेंस के नंबर हमें कैसे देखने को मिलते हैं, मार्केट ने क्या एस्टिमेट किया था और वो उस एस्टिमेशन पे खरे उतरे या नहीं, और फाइनली इन द एंड हम देखेंगे कि चार्ट पे अगर कभी प्रॉफिट बुकिंग आती है या मार्केट में प्रेशर की वजह से बजाज फाइनेंस में गिरावट आती है तो किन किन लेवल्स पर हमें बजाज फाइनेंस में सपोर्ट देखने को मिल सकता है। सारा सब कुछ इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। But before that, if you are first in the channel then definitely subscribe the channel with the bell icon. IPO से रिलेटेड, Stock Market से रिलेटेड और म्यूचुअल फंड से रिलेटेड ऐसी बेहतरीन और शानदार वीडियो को सबसे पहले एक्सेस करने के लिए। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को कर लेते हैं शुरू। हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं इनके कंसोलिडेटेड नंबर्स। यहाँ पे इनके हमें कुछ सब्सिडरीज भी देखने को मिलती हैं और बात करें यहाँ पे हम तो सारी वैल्यूज़ जो है तो आपको करोड़्स में देखने को मिलेंगी। ये जो कॉलम है ये है आपका quarter, quarter three F Y twenty two, ये है आपका quarter three F Y twenty one और ये है आपका quarter two F Y twenty two. तो यानी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर यहाँ पे हम नंबर्स को कंपेयर करेंगे। और यहाँ पे हम इनके एनपीए को भी देखेंगे क्योंकि एनपीए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं किसी भी फाइनेंशियल सर्विसेज या इंस्टीट्यूशन के लिए। तो अगर हम यहाँ पे इनकम की बात करें, आप देख सकते हैं मेजर जो इनका इनकम है वो इंटरेस्ट इनकम होता है। चूँकि ये लोन प्रोवाइड करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ इंटरेस्ट इनकम जो है वाई ओ वाई बेसिस और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर बढ़िया हमें बढ़ते हुए से देखने को मिले हैं। ओवरऑल अगर हम रेवेन्यू की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पिछले साल सेम क्वार्टर में 6,656 करोड़ था, वो अब बढ़ करके आठ हज़ार पाँच सौ।
करोड़ रुपए हो चुका है। और वहीं अगर हम पिछले क्वार्टर से कंपेयर करें तो आप देख सकते हैं कि 7,731 करोड़ के अगेंस्ट में 8,532 करोड़, यानी कि वाई ओ वाई बेसिस और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बहुत अच्छे यहाँ पे हमें नंबर्स में जो है तो ग्रोथ वो देखने को मिली है। तो यानी कि ये जो सेगमेंट है ये एकदम पॉजिटिव है बजाज फाइनेंस के लिए। चलिए इसके बाद हम देखते हैं एक्सपेंसेस, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक्सपेंसेस हर कंपनी में हमें बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। इस बार की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं इन, इनके जो एक्सपेंसेस थे, टोटल एक्सपेंस की बात करें तो पाँच हज़ार छः सौ सड़सठ करोड़ हमें देखने को मिलते हैं। प्रीवियस क्वार्टर में 5,727 करोड़ थे, यानी कि प्रीवियस क्वार्टर के कंपेयर में इन्होंने एक्सपेंसेस कम कर दिए हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। ऐसा जो है तो बहुत ही रेयरली अभी तक देखने को मिला है। क्वार्टर क्वार्टर टू की बात कर ले या क्वार्टर थ्री की बात कर ले। वहीं वाई ओ वाई बेसिस पर बात करें तो 5100 करोड़ रुपए के आसपास थे, तो उसके कंपैरिजन में हमें एक्सपेंसेस जो है बढ़ते हुए से देखने को मिले हैं। ऑल एंड ऑल अगर आप बात करें तो एक्सपेंसेस में भी यहाँ पे एकदम पॉजिटिव है, काफ़ी अच्छे नंबर्स एक्सपेंसेस में देखने को मिलते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं फाइनली प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे तो 2125 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने पोस्ट किया है। पिछले साल जो है तो 1145 करोड़ का प्रॉफिट था, आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट डबल हो गया है, लगभग मेरे ख्याल से 85 परसेंट का यहाँ पे ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। वहीं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी बात करें तो 1480 करोड़ के मुकाबले 2125 करोड़, यानी कि यहाँ पे भी लगभग 50 परसेंट की ग्रोथ जो है आपको यहाँ पे इनके प्रॉफिट में देखने को मिलेगी। एक बिग थम्स अप है यहाँ पे इनके नंबर्स में बजाज फाइनेंस को। चलिए इसके अलावा और भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है, एक बार हम इनके ईपीएस को देख लें। आप अगर ईपीएस को देखेंगे तो 19 के मुकाबले यहाँ पे 35 हो गया है, 19 इंटू टू थर्टी एट होता है, यानी कि ऑलमोस्ट जो है डबल, यानी कि लगभग 80-85 परसेंट की ग्रोथ इनके ईपीएस में देखने को मिली है। वहीं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी चौबीस रुपए के मुकाबले पैंतीस रुपए हो गए हैं। बहुत शानदार नंबर है। देखिए इन्होंने अपने जो सेल्स के नंबर डिक्लेयर किए थे उससे ये एक्सपेक्टेशन थी कि इनके नंबर काफ़ी अच्छे आने वाले हैं, लेकिन इनके जो नंबर आए हैं वो एक्सपेक्टेशन से भी अच्छे यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। चलिए एयूएम की बात करें, एसेट अंडर मैनेजमेंट, तो यहाँ पे भी हमें लगभग 26 परसेंट की जो है तो ग्रोथ देखने को मिल रही है। अगर हम पिछले साल वाई ओ वाई बेसिस पर यहाँ पे कंपेयर करें तो ये भी एक काफ़ी अच्छा पॉजिटिव सा यहाँ पे पॉइंट हमें देखने को मिलता है। और वहीं पर एक जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है उसको भी हम देख लें किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए, वो है इनके ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए। अगर इनके हम यहाँ पे नेट ग्रॉस एनपीए की बात करें तो वो आप देख सकते हैं 1.73 परसेंट हमें देखने को मिल रहे हैं और नेट एनपीए जो है तो 0.78 परसेंट देखने को मिले हैं। अब अगर हम पिछले क्वार्टर से कंपेयर करें तो ग्रॉस एनपीए 2.45 परसेंटेज थे, आप देख सकते हैं वहां से हमें एक लगभग ये ऑलमोस्ट आधे होते हुए देखने को मिल रहे हैं, ऑलमोस्ट कह सकते हैं, एकदम आधे तो नहीं है बट फिर भी ठीक है। और वहीं पे अगर हम नेट एनपीए की बात करें तो 1.1 के अगेंस्ट में यहाँ पे 0.78 परसेंट यानी 1.8 पिछले क्वार्टर में था 0.78 जो है तो इस बार हमें देखने को मिला है, यानी कि एनपीए ड्रास्टिकली बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट यहाँ पे एनपीए में इन्होंने किया है। तो वाकई में यहाँ पे इस सेगमेंट में भी इनको एकदम बिग थम्स अप है बजाज फाइनेंस को। चलिए अब हम एक बार यहाँ पे हम मार्केट के एस्टिमेशन के साथ कंपेयर कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये क्वार्टर थ्री के नंबर हैं बजाज फाइनेंस के, ये सीएनबीसी का पोल है और यहाँ पे एस्टिमेशन से एस्टिमेट से हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे कि अपसाइड था या, या डाउन साइड। आप देख सकते हैं प्रॉफिट की बात करें तो इन्होंने एक्सपेक्ट किया था लगभग 2000 करोड़ रुपए, उसके, उसके अगेंस्ट में हमें 2125 करोड़ रुपए, यानी कि एस्टिमेट को इन्होंने यहाँ पे बीट किया है। वहीं नेट इंटरेस्ट इनकम की बात करें 6000 करोड़ रुपए आए हैं, यहाँ पे एक्सपेक्टेशन थी 4900 करोड़ रुपए की और लगभग 22% का ह्यूज अपसाइड अगेंस्ट हमें एस्टिमेशन देखने को मिला है, यानी कि नंबर बहुत ही शानदार और एकदम शॉकिंग नंबर यहाँ पे आपको देखने को मिले हैं। और दोस्तों यही रीज़न है कि जब अच्छा स्टॉक आपको इस तरीके से गिरावट में मिले तो आपको यहाँ पे बाई ऑन डिप्स या एक्यूमुलेशन करते रहना है। यहाँ पे हम लोगों ने एक एसआईपी ज़रूर की थी और एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हमारे पास लगी थी। नो डाउट मार्केट जो है तो वो सुप्रीम है, यहाँ पे हो सकता है आपको एक और अपॉर्चुनिटी दे दे, प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल जाए चूँकि यहाँ से इतना रनअप किया है। और या फिर मुझे लगता है कि in a long run definitely आपको ये स्टॉक जो है दस हज़ार तक भी जाता हुआ जल्द ही जल्द आपको हो सकता है six month, within six month या वन ईयर में आपको ये जो है तो यहाँ तक आपको जाता हुआ बड़े आराम से देखने को मिल सकता है, क्योंकि जिस तरीके से इसने अपने ईपीएस इंप्रूव किए हैं, अपने नंबर्स इंप्रूव किए हैं, डेफिनेटली इसमें और भी आपको एग्रेसिव बाइंग जो है वो देखने को मिल सकती है। फिलहाल की अगर हम बात करें तो इसके सपोर्ट देख लेते हैं। 7500 पर एक सपोर्ट हमें देखने को मिलता है। अगर यहाँ कभी प्रॉफिट बुकिंग आती है, इन लेवल्स पे आता है, तो ये ये लेवल्स जो हैं इसके फर्दर सपोर्ट की तरह कार्य करते हुए आपको देखने को मिल सकते हैं 17,000। और एक जो आखिरी सपोर्ट यहाँ पे मिलेगा, मुझे लगता है ये एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी है जो शायद ये सपोर्ट अब शायद आपको ना देखने को मिले, क्योंकि अगर यहाँ से इसने ब्रेक किया रेजिस्टेंस अपना 8000 का जो इसका रेजिस्टेंस है वो अगर ब्रेक किया तो फिर ये लेवल्स जो हैं ये आने थोड़े से यहाँ पे मुश्किल हो जाएंगे। एमएसीडी की बात करें तो ये हमें एकदम बुलिश सिग्नल दे रहा है और आरएसआई भी यहाँ पे आपको बुलिश होता हुआ देखने को मिलता है। अब देखना यह है कि ये रेजिस्टेंस को किस वॉल्यूम के साथ यहाँ पे ब्रेक करता है। वॉल्यूम्स अच्छे आएंगे तो एक अच्छी रैली आपको यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कंटेंट पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरीके का क्वालिटी कंटेंट मैं आपके साथ शेयर करने के लिए मोटिवेट होता रहूं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.